नवसकार दोस्तो एक बर फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल आसान भासा में दोस्तो आज भी क्या आप ये पुराना वाला लेमिनेशन कार्ड वाला वोटर आईडी जो है इस्तमाल कर रहे हैं आज आपको इस वीडियो में हम बताएंगे कि कैसे आप ये पुराना वाला जो लेमिनेशन कार्ड का वोटर आईडी है इसको रिप्लेस करके ये नया वाला जो PVC कार्ड का वोटर आईडी होता है ये कैसे बनवाएगे वो भी बिलकुल फ्री में तो इस वीडियो को end तक जरूर देखिए पूरा समझिया कि कैसे हम लोग जो है इस लेमिनेशन कार्ड को जो है इस PVC कार्ड में नया PVC कार्ड में जो यह भी latest चल रहा है इसमें कैसे हम लोग रिप्लेस करेंगे वो भी बिल्कुल फ्री अपने फोन से तो चले शुरू करते हैं इसके लिए दोस्तों आप लोगों को अपने फोन में जैसा कि आप अपने स्क्रीन में देख पा रहे हैं आपको एक application दिख रहा होगा voter help line इस application को आपको जो है install करना है अपने फोन में install करिए और इसे open कर लिजे open करने के बाद आप यहां पे देख सकते हैं यहां पे सबसे पहला जो option आ रहा है voter registration इस पर आपको click करना है उसके बाद यहां पे आपको 14 नंबर पे एक option दिख रहा होगा correction of entires form 8 इस पर आपको click करना है इस पर click करने के बाद यहां पर अपना mobile number जो है enter करना है mobile number इंटर करने के बाद आपको OTP पे क्लिप करना है और यहाँ पे आपका जो phone number पे OTP आएगा वो आपको यहाँ पे फिल करना है verify पे क्लिक करिए verify पे क्लिक करने के बाद आपके सामने दो option आ रहा है पहला वाला जो option है yes का उस पे आप click करिए और next के button पे click करिए उसके बाद यहाँ पे आपको अपना voter ID number डालना है आपको अपना voter ID number जो है बढ़िया से capital letter में जो है ठीक से fill करना है voter ID number fill करने के बाद आपको यहाँ पे face detail पे click करना है और यहाँ पे लिकरा we found this record for your entire voter ID इस पे आपको click करना है और proceed पे click करना है proceed पे click करने के बाद आप देख सकते हैं आपका पूरा information वहाँ पे खुल के आजाएगा कि आपका नाम, address और आपका जो भी serial number वगेरा है वो सभी आपके screen पे खुल के आजाएगा आपको next के click करना है यहाँ पे दोस्तों आपसे आपका आधार number पुछा जा रहा है अगर आपने voter ID से अपना आधार number अभी link नहीं किया है तो आप यहाँ पे आधार number अपना डाल सकते हैं और नहीं आप अगर अधार number डालना चाहते हैं तो आप यहाँ इस टिक मार पे click करिए click करने के बाद आपको simply यहाँ पे अपना mobile number डालना है mobile number डालने के बाद आप थोड़ा सा नीचे आ जाईए और next बटन पे click करिए यहाँ पे email IDs भी fill करने का है alternate email, alternate mobile number भी fill करने का option है यह सब optional है आप इसे नहीं भी भरेंगे तो चलेगा स्रिफ एक star mark mobile number रहता है उसको आप भर दिजिए और उसके बाद next के बटन पे click करिए यहाँ पे आपके सामने चार और option खुल के आ रहे हैं इस चार option में से आपको क्या करना है यहाँ पे थर्ड वाला option है issue of replace EPIC without correction ठीक है इस पे click करना है और next के button पे click करना है उसके बाद यहाँ पे आप आप से पूछा जा रहा है कि आपका जो है voter ID आप किस वज़े से replace करना चाहते हैं तो यहाँ पे first option है lost का आप इस पे click मत करिए क्योंकि इस पे आप click करेंगे तो आपसे एफायर की copy मांगेगा तो आपको इसके लिए आपके नजदी की थाना पे जाना पड़ेगा वहाँ से fire copy आपको लेना पड़ेगा और यहाँ पे upload करना पड़ेगा तो आप इस option को select ना करते हुए यहाँ पे destroy due to reason behind control like flood fire and other natural disaster तो आप second वाले option पे click कर दिजे और यहाँ पे tick mark पे click करिए टिक करने के बाद आपको next button पे click करना है और उसके बाद यहाँ पे आपको जो है अपना place यानि आपका district जो भी आता है वो आप यहाँ पे fill करिए और done पे click कर दिजे done पे click करेंगे तो अब आपके सामने यहाँ पे आपका form 8 जो है एक बार preview दिखाएगा आपने जो जो यहाँ पे भर रखा है किस वज़े से आपने call the reason दिया यहाँ पे सभी चीज आप एक बार देख लिजे बढ़िया से और confirm पे click करिए confirm पे click करने के बाद आप देख सकते हैं आपके सामने जो है एक reference number generate हो करके आगया है इस reference number से आप जो है track कर सकते हैं कि आपका voter ID जो है कहां तक पहुचा है इसका printing process कहां तक पहुचा है कब आपको courier किया जाएगा यह सारी चीज information आप इस reference number से track कर सकते हैं तो यह बहुत ही आसा method था आप अपना यह पूराना वाला जो लेमिनेशन वाला voter ID कार्ड है इसको आप आसानी से अपने नए PVC कार्ड में रिप्लेस कर सकते हैं वो भी बिलकुल फ्री में उमेद है यह वीडियो आपके लिए बहुत ही helpful रहा होगा अगर आपको इस वीडियो के मादधम में कोई भी सवाल है तो नीचे comment में जरू लिखिए और अगर वीडियो पसंद आया तो like जरू करिए और subscribe करना ना बोलिए और bell icon को दबाईए ताकि इस तरह के जब भी latest videos मे upload करूं तो सबसे पहले आपको notification मिले